आज हम class nine N C E R T math के exercise 7.1 का क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो पिछले वीडियो में हम वन और टू को सॉल्व किए थे, आज हम तीसरा तीसरा नंबर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। A and D, A A D and B C are equal, A D and B C are equal perpendicular to a line segment A B, A B पर परपेंडिकुलर है ये और ये इक्वल है और ए बी पर दोनों परपेंडिकुलर है। So that C D bisect A B, C D यानी ये लाइन इसको बाइसेक्ट कर रहा है, ये प्रूफ करना है। तो हम सॉल्यूशन करेंगे, स्टेप वाइज स्टेप लिखेंगे। तो हम इस और इस Triangle को देखेंगे, triangle A D O and triangle O B C, इस Triangle को और इस Triangle को देखेंगे। तो हम इस Triangle और इस Triangle को देखते हैं तो ये और ये साइड बराबर है, तो ए डी बराबर एंगल बी सी, ये ये गिवन है यानी दिया गया है, तो हम क्या लिखेंगे गिवन। और angle D A O, D A O बराबर C B O, angle C B O, ये क्या है 90 डिग्री का एंगल है, तो दोनों बराबर हैं। अब देखेंगे, अब देखिए यहाँ पर, और ये एंगल और ये एंगल बराबर होंगे क्योंकि वर्टिकली अपोजिट एंगल है, तो एंगल डी ओ ए बराबर एंगल बी ओ सी, ये किस किस तरह vertically opposite angle, vertically opposite angle. तो ये देखिए एक साइड बराबर हुआ, दो एंगल बराबर हो गया। तो ये triangle A D O congruence triangle O B C, ये दोनों Triangle कॉन्ग्रुएंस हो गए। किस नियम से, angle angle side, angle angle side, angle angle side से ये दोनों Triangle कॉन्ग्रुएंस हो गए। तो जब कॉन्ग्रुएंस हो गए तो ये Triangle और ये Triangle, तो अब हम कह सकते हैं कि ये साइड, ये साइड, ये साइड तो बराबर है ही, ये साइड भी ये साइड बराबर हो जाएंगे और ये साइड भी ये साइड भी बराबर हो जाएंगे।
यहाँ से हम कह सकते हैं कि ओ डी बराबर ओ सी और ओ बी बराबर ओ ए, मतलब ये और ये बराबर है, तो हम कह सकते हैं कि ये, ये और ये जब बराबर है तो हम कह सकते हैं कि ये सी डी लाइन है, इन दोनों को बाइसेक्ट किया है तभी तो ये दोनों बराबर हो गए हैं, ये भी तो कह सकते हैं। तो हमें हमारा यहाँ से हमारा प्रूफ हो गया कि C D bisect A B, C D A B को बाइसेक्ट किया है, ये और ये बराबर है, तब हम कह सकते हैं कि सी डी जो लाइन है वो ए बी को बाइसेक्ट किया है। चलिए चौथा क्वेश्चन देखते हैं। ये हमारा चौथा क्वेश्चन है, इसका हम सॉल्यूशन करेंगे। तो देखिए यहाँ पर L and M are two parallel line intersect by another pair of parallel line P and Q, see figure 7.14, यानी ये figure show that A B C, A B C triangle A B C congruence C D A, C D A. तो हम देखेंगे कि ये लाइन और ये लाइन पैरेलल है, ये और ये लाइन और ये लाइन पैरेलल है। तो जब ये लाइन और ये लाइन पैरेलल होंगे तो ये जो डिस्टेंस है उतना ही डिस्टेंस ये भी होगा, क्योंकि ये लाइन भी दोनों पैरेलल है। तो ये ए, ए बी सी डी क्या बन गए, ये क्या हो गया, एक पैरेललोग्राम हो गया, is a parallelo A B C D क्या हो गया, पैरेललोग्राम, क्योंकि अपोजिट साइड ये साइड और ये साइड पैरेलल है और ये साइड और ये साइड पैरेलल है, तो ये ए बी सी डी एक क्या बन गए, पैरेललोग्राम बन गए। और तो ये एक पैरेललोग्राम बन गए तो ये साइड और ये साइड बराबर हो जाएगा और ये साइड और ये साइड बराबर हो जाएगा। तो जब हम प्रूफ कर दिए कि A B C D is a parallelogram, तो हमारा ए बी बराबर क्या हो जाएगा, सी डी, और ए डी बराबर क्या आ जाएगा, बी सी। ये किस तरह हम प्रूफ किए, क्योंकि ये और ये पैरेलल है और ये और ये एक प-, ये और ये आपस में पैरेलल है, तो ये क्या बन गया, ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम बन गए। और जब पैरेललोग्राम बन गए तो पैरेललोग्राम के अपोजिट साइड क्या होते हैं, इक्वल होते हैं।
ठीक, अब हमें प्रूफ क्या करना है, शो क्या करना है ये, तो हम इस Triangle को लेते हैं, triangle A B C and triangle C D A, ये दोनों Triangle ले लिए। तो दोनों Triangle में ए बी सी और ए सी डी दोनों Triangle में हम देख सकते हैं कि ए सी कॉमन है, ए सी बराबर ए सी, ये क्या है, कॉमन है, और ए बी बराबर क्या है, सी डी, यहाँ पर हम प्रूफ कर चुके हैं। तो ए बी बराबर क्या है, सी डी, ये क्या है, प्रूफ कर चुके हैं, प्रूफ्ड एबव मतलब ऊपर में प्रूफ कर चुके हैं। और ए डी बराबर क्या है, बी सी, इसको भी हम प्रूफ कर चुके हैं। तो देखिए ए डी, ए डी बराबर क्या है, बी सी, इस Triangle का ये साइड और ये साइड बराबर है, इस Triangle का ये साइड और ये साइड बराबर है, और ये साइड तो कॉमन है ही दोनों में, तो ये दोनों, दोनों में आ जाएंगे। तो ये Triangle क्या हो गया, triangle A B C congruence triangle C C D A. ये किस नियम से हुआ, साइड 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 क्राइटेरिया से। ये हमारा प्रूफ हो गया। तो अगले क्वेश्चन में पाँच, अगले वीडियो में हम लोग पाँच नंबर क्वेश्चन और छः नंबर क्वेश्चन करेंगे।